आज हम बनाएँगे नमक पारे, जो देखने में बहुत ही सुंदर और खाने में स्वादिष्ट होंगे और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए फ्रेंड, देखिए इसे मैंने किस तरह बनाया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल PM RASOI में। नमक पारे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। अब हम इसमें एक कटोरी मैदा डाल देते हैं। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैदा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। आपको जितना नमक पारे बनाना हो उस हिसाब से मैदा ले लीजिए। इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच कलौंजी। कलौंजी की जगह में आप अजवाइन या फिर जीरा भी डाल सकते हैं, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें मोयन के लिए दो बड़े चम्मच ऑयल डाल देते हैं। और अब हम इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे। मैदे को हमें ऑयल के साथ बिल्कुल रफली मैश करना है ताकि जो ऑयल हमने डाला है मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, ये बढ़िया सा मिक्स हो गया है, इससे मुट्ठी बनने लगी है। तो अब हम इसे गूंथ लेते हैं। तो पानी इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, एक साथ पानी हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमें सख्त डो लगाना है। अगर हमने गीला कर दिया तो जो हमारी डिज़ाइन है वो अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। तो ये देखिए, डो को मैंने लगा लिया है। अब हम इसे रख देते हैं 10 मिनट के लिए ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो इसे मैं ढक देती हूँ और 10 मिनट के लिए रख देती हूँ। 10 मिनट हो गए हैं। तो अब हम डो को अच्छी तरह से मसल मसल कर गूँथ लेंगे। इसे हमें बहुत अच्छी तरह से मसलना है ताकि ये आटा बढ़िया सा सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि ये मैदा है तो इसे हमें बहुत अच्छी तरह से मसलना होता है ताकि जो हमारी डिज़ाइन है अच्छी बने। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर सॉफ्ट कर लिया है। ये बहुत अच्छी तरह से लग गया है, ये देखिए। तो अब हम इनसे लोइयाँ बना लेते हैं। तो लोई हमें बहुत ज़्यादा छोटी या फिर बड़ी नहीं बनानी है। जिस तरह हम पूड़ी पराठा के लिए लोइयाँ बनाते हैं बस उसी साइज़ की हम ले लेंगे और इसे बिल्कुल पतला सा हमें बेलना है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से ये बेल रही है। आटा हमने बिल्कुल बढ़िया सा लगा लिया है, इसलिए इसे बेलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा है और इसे बिल्कुल पतला सा हमें बेलना है। तो ये देखिए, मैंने इसे बिल्कुल पतला सा बेल लिया है। इसी तरह हमें इसे बेल लेना था। अब हम इसे पलटेंगे तो इसमें मैं पहले थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क देती हूँ ताकि ये चिपके ना। तो इस तरह हमें छिड़क कर इसमें थोड़ा सा लगा देना है और इसे पलट लेना है दूसरी साइड में। और इसके किनारों को हम काट लेते हैं क्योंकि हमें इसे चार कोने का बनाना है। मैं इसे चाकू से काट रही हूँ, आपके पास यदि कटर है आप उससे काट लीजिए।
तो ये देखिए, मैंने इसके चारों कोनों को बराबर कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा फिर से छिड़क लेंगे ताकि जब हम डिज़ाइन बनाएँ तो वो चिपके ना। और अब हम चाकू से इसे काटेंगे तो इसके ऊपर नीचे के भाग को हमें छोड़ देना है थोड़ा थोड़ा सा। और ये देखिए इस तरह काटना है, पतला पतला काटना है, ज़्यादा मोटा हम नहीं काटेंगे। ये देखिए इस साइज का, इसी तरह हम काट लेंगे पतला पतला। तो ये देखिए मैंने काट लिया है इसे, ये कट चुका है। अब इसके किनारों पर हम पानी लगा देते हैं चिपकाने के लिए। तो चारों कोने पे हम पानी लगा देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो पानी लग गया है। अब हम इसे धीरे से उठाकर इनके कोनों में मिलाकर अच्छी तरह से इसे चिपका देंगे। ये देखिए इसे अच्छे से चिपकाना है ताकि ये निकले ना। चारों तरफ हमें इसी तरह से ये देखिए इस तरह दबा देना है। अब हम फिर से पानी लगा लेंगे। फिर से चारों कोने में हम पानी लगाएंगे और इसे धीरे से उठाकर इस तरह से हम चिपका देंगे। ये देखिए, और बीच में भी हम इसे अच्छी तरह से चिपका देंगे। तो इसे मैंने चारों तरफ से चिपका दिया है। अब हमें इसके बीच से ऊपर वाले हिस्से को निकालना है। तो हम ऊपर वाले हिस्से को इस तरह चुन्नट डालकर इसे थोड़ा सा पतला कर देंगे और इसे मोड़कर इसके बीच से हम निकाल देंगे। ये देखिए धीरे से, ये देखिए, और ये डिज़ाइन बन गई। अब हम इसे दूसरी तरफ से इसके अपोजिट साइड मोड़ेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो ये डिज़ाइन अपने आप ही बन जाएगी। ये देखिए, देखिए कितनी बढ़िया डिज़ाइन हमारी बन गई है। बहुत ही सरल तरीके से बन जाती है। ये देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है। तो मैंने सभी को बना लिया है। ये बनकर तैयार हो गई हैं। तो इन्हें हम अब फ्राई कर लेते हैं। गैस जलाकर मैंने कढ़ाई में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल बिल्कुल गर्म हो चुका है तो हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं और गैस की फ्लेम को हम धीमा कर लेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे हमें इन्हें फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये ऊपर से पके नज़र आएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। इन्हें हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर धीरे-धीरे पकाना है ताकि ये अच्छे से अंदर तक पके, तभी ये बढ़िया क्रिस्पी बनेंगे। और ये जब एक तरफ से अच्छे से पक जाएं तब इन्हें हमें दूसरी तरफ पलट देना है। तो ये देखिए ये एक तरफ से पक गए हैं तो इन्हें हम दूसरी तरफ पलट देते हैं। और देखिए इनकी लेयर्स कितनी बढ़िया निकल के आई हैं।
तो हम सभी को पलट लेते हैं और इन्हें हम दूसरी तरफ़ हल्का ब्राउन कलर होने तक पका लेंगे। जब इनका कलर ब्राउन हो जाएगा हल्का सा, तभी हम इन्हें निकालेंगे। तो ये देखिए इनका कलर चेंज हो गया है, ये हल्के ब्राउन हो गए हैं, ये पक चुके हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल क्रिस्पी बने हुए हैं। इन्हें हम हल्का सा रोकेंगे ताकि जो इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। इसी तरह से हम सभी नमक पारों को फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सभी को फ्राई कर लिया है। ये नमक पारे देखने में इतने सुंदर लगते हैं कि मन करता है इन्हें देखते ही रहें। इन्हें तोड़ने का तो मन ही नहीं होता, इतने सुंदर लगते हैं ये। आप लोग भी इस होली पर इन्हें ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। आप भी खाइएगा, मेहमानों को भी खिलाइएगा। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन की बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।